नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल अली बाबामे तो आज सिखेंगे दोस्तों जो स्टैनस क्लोराइड है SNCL2 उसका मॉलिकुलर वेड हम किस तरह निकालते हैं तो दो है एक हम SNCL2 बोलते हैं तो इसकी प्रिप्रेशन कैसे बनानी है यानि 0.1 मॉलर का स्टैनस क्लोराइड हम किस तरह बानाते हैं वह हम नेक्स्ट व्रियो में देखेंगे आप आज जो है वह सिंप्ली हम देख लेते हैं कि इसका मॉलिकुलर वेड कैसे निकालते हैं क्योंकि मॉलर का स्टैनस क्लोराइड अगर बनाना है तो मॉलिकुलर वेड जो है वह बहुत जरूरी है तो SNCL2 इसका भी मॉलिकुलर वेड देखेंगे और अगर यह स्टैनस क्लोराइड डाहेडरेड है तो SN, CL2, Toys, H2O, इसका भी molecular weight देखेंगे, अगर molecular weight निकालना है दोस्तों, तो हम atomic weight जिसने, जितने इसमें elements होते हैं, उनके atomic weights की हम addition करते हैं, SN, CL2 का अगर बात करें, तो इसमें stannis है, यानि lead teen है, और यह है chloride, ठीक है, तो SN2, SN plus toys, CL की अगर हम addition करते हैं, दोस्तों, तो हमें, SN2 का molecular weight जो है, वो मिल जाएगा, SN की teen की अगर बात करें, तो इसका जो atomic weight है, वो है 118.71, और chlorine की अगर बात करें, तो इसका है 35.5, तो 117.71, प्लस, इसकी अगर हम addition करेंगे, तो यह आएगा 71, और total अगर इसकी हम molecular weight की अगर बात करें, तो यह आ जाएंगे, 981.71, तो इसका जो molecular weight है, stannous chloride का, यह stannous chloride का, तो वो आ गया, 189.71, ठीक है, अब बात करतें दोस्तों, इसकी, तो इसका तो molecular weight हमें पता है, 189.71, अब इसका निकाल लेते है, H2O का molecular weight कितना है, H2O का 2 into hydrogen plus oxygen, 2 into hydrogen का 1 है, oxygen का 16 है, तो यह हो जाएंगे, 18, ठीक है, अब 18 into 2 अगर हम करते हैं, तो यह आ जाते हैं, 36, तो इसमें हम, 36 जो है, वो मिला देंगे, तो 36 अगर हम मिला देते हैं, तो इसका कितना आएगा, तो यह 6, 95, 4, 12, 225, यह 7, 1, तो इसके अगर हम molecular weight की अगर बात करें, तो यह आ जाएगा 225.71, तो इस तरह दोस्तों हम जो है, वो molecular weight निकालते हैं, यह stynos chloride का हो गया, 189.71, तो इसके जो है, वो हम देखेंगे, कि 0.1 molar या 1 molar का solution जो है, वो हम SCL में किस तरह बनाते हैं, stynos chloride का, वीडियो अगर अच्छा लगे दोस्तों, तो जरूर लाइक करें, दोस्तों को share करें, और ऐसे educational वीडियो पाने के लिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो देखने के लिए दोस्तों, thank you, thank you very much.